हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग रिमझिम भाग चार हिंदी के पाठ चार पापा जब बच्चे थे नामक पाठ में आए हुए प्रश्न और उनके उत्तर करेंगे। प्रश्न, पापा ने जितने काम सोचे उनमें से तुम्हें सबसे दिलचस्प काम कौन सा लगता है और क्यों? उत्तर, पापा ने जितनी काम सोचे उनमें से सबसे दिलचस्प काम मुझे आइसक्रीम बेचने का लगा, क्योंकि वह रोज़ आइसक्रीम खाना चाहते थे और छोटे बच्चों को मुफ़्त में आइसक्रीम देना चाहते थे। ख, क्या तुम्हें भी घर में बताया जाता है कि तुम बड़े होकर क्या काम करना है? कौन कौन कहता है, क्या कहता है? उत्तर, हाँ, मुझे भी घर में बताया जाता है कि बड़े होकर क्या काम करना है। मेरी दादी कहती हैं कि मुझे डॉक्टर बनकर लोगों का इलाज करना चाहिए और मेरे दादाजी कहते हैं कि मुझे पुलिस अफसर बनना चाहिए। ग, अपने मम्मी या पापा से बात करो कि वे जब बच्चे थे तब बड़े होकर क्या क्या करने की सोचते थे। इसका उत्तर होगा बच्चों, मेरे पापा बड़े होकर वकील बनना चाहते थे और मेरी माँ अध्यापिका बनना चाहती थीं। घ, अपने घर के किसी एक सदस्य से उसके काम के बारे में जानकारी हासिल करो। पता करो कि उनके काम को किस नाम से जाना जाता है। उत्तर, मेरी माँ एक अध्यापिका हैं, उन्हें टीचर जी के नाम से जानते हैं या जाना जाता है। कहानी से आगे। शुरू शुरू में पापा चौकीदार बनना चाहते थे। का चौकीदार रात को भी काम करते हैं। इसके अलावा और कौन कौन से कामों में रात को जागना पड़ता है?
उत्तर, चौकीदार के अलावा अन्य कई काम हैं जिनमें रात को जागना पड़ता है, जैसे अस्पताल में डॉक्टर, नर्स आदि। सेकंड, रेलवे स्टेशन पर काम करने वाले लोग। थर्ड, ट्रेन और बस के ड्राइवर और कंडक्टर। फोर, कॉल सेंटर के कर्मचारी। फाइव, पुलिस सैनिक आदि। पापा कई तरह के काम करना चाहते थे। ख, क्या तुम किसी व्यक्ति को जानते हो जो एक से ज़्यादा तरह के काम करता है? उस व्यक्ति के बारे में बताओ। उत्तर, हाँ, मेरे घर पर अखबार देने वाले अंकल सुबह अखबार बांटते हैं। इसके बाद वह एक पैथोलॉजी लैब में काम करते हैं तथा शाम को अपने पिताजी के साथ दुकान के काम में हाथ बटाते हैं। प्रश्न ख, अगर तुम रेल से सफ़र करोगी तो तुम्हें प्लेटफार्म और रेलगाड़ी में कौन कौन लोग नज़र आएँगे? उत्तर, रेल से सफ़र करने पर मुझे प्लेटफार्म और रेलगाड़ी में निम्नलिखित लोग नज़र आएँगे। फर्स्ट टीटी, सेकंड कॉफ़ी और चाय बेचने वाले, थर्ड कुली, फोर अन्य यात्री, फाइव सिपाही आदि। परिवार, पापा के पापा को दादा कहते हैं। इन्हें तुम अपने घर में क्या कहकर बुलाओगे? उत्तर, पापा के पापा को दादाजी कहते हैं। सेकंड, पापा की मम्मी को दादी जी। थर्ड, पापा के बड़े भाई को ताऊ जी। फोर, पापा की बहन को बुआ जी। फाइव, पापा के छोटे भाई को चाचा जी। सिक्स, माँ के पापा को नाना जी। सेवन, माँ की माँ को नानी जी कहते हैं। दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी? वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।